Please subscribe Geet Trending Boutique and press the bell icon for latest updates.
Hello everyone, welcome back to my channel. मैं geetkaushik. फ्रेंड्स, मैं एक ड्रेस मेकर हूँ। मैं अपना ड्रेस मेकिंग को स्टेप टू स्टेप आपके साथ शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि जो हमारी कुर्ती कमीज़ होते हैं उनमें जो हमारा ये आगे का हिस्सा होता है या फिर हमारा पीछे का हिस्सा होता है उसमें खिंचाव क्यों आता है। फ्रेंड्स, इसका सबसे मेन कारण क्या है, जो हमारे हम armhole लेते हैं, मतलब ये हमारा जो armhole होता है इसके हम जो कटिंग करते हैं वो ज़्यादा अंदर से कटिंग कर देते हैं, इसीलिए इसमें खिंचाव आता है। इसके कई सारे कारण हैं जो मैं आपको अच्छे से समझाऊंगी, बने रहिए फ्रेंड्स वीडियो पे। तो चलो फ्रेंड्स, मैं एक बार आपको यहाँ पे कमीज़ ड्रॉ करके बता देती हूँ और हम कटिंग में क्या-क्या गलती करते हैं जिससे हमारे जो आगे का हिस्सा है फ्रंट में खिंचा हुआ आता है या फिर बैक में खिंचा हुआ आता है। तो जैसे हमारा फ्रेंड्स, पहले मैं आपको बता रही हूँ जो पीछे के हिस्से में खिंचाव क्यों आता है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि हमारे जो आगे के हिस्से में खिंचाव क्यों आता है और उसे हम कैसे ठीक करें। नॉर्मली मैं तीरा लेके आपको बता रही हूँ। जैसे हमारा तीरा मैंने सेवन इंच लिया है और ऐसे हमारे सूट की ये लंबाई है। और फ्रेंड्स, एक मेन कारण ये होता है खिंचाव आने का, जो हम अपना armhole लेते हैं वो हम कम ले लेते हैं। फ्रेंड्स, आपको पता नहीं चल रहा हो तो कि हम किस साइज़ में कितना armhole लें, उसकी मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है, आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, जो हमें armhole रखना है वो भी हमारा सही रखना है। नॉर्मली जैसे जितना हमारा तीरा होता है मोस्टली उतना ही हमारा armhole होता है। तो ऐसे ही मैं सेवन इंच पे ये armhole लेती हूँ और ऐसे हमें इसे सीधा कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारा बैक का हिस्सा है। तो हम क्या करते हैं, जैसे कटिंग करते हैं तब हमारी गोलाई ऐसे होनी चाहिए। फ्रेंड्स, आपको, आप बिगिनर हो, आपको राउंड शेप नहीं देनी आती, तो ये हमारा फ्रेंच कर्व है, इससे हम गोलाई दे सकते हैं ऐसे नॉर्मली। अगर आपके पास ये नहीं है तो नॉर्मली आप हाथ से भी गोलाई दे सकते हैं। फ्रेंड्स, आप हाथ से गोलाई दोगे तो अच्छा रहेगा, आपकी धीरे धीरे प्रैक्टिस से आपकी राउंड शेप अच्छी आने लग जाएगी। तो ऐसे फ्रेंड्स हम गोलाई देते हैं। तो हम क्या गलती करते हैं कई बार, ऐसे हम जो ये राउंड शेप देते हैं ऐसे हम अंदर से ये शेप बना देते हैं। तो फ्रेंड्स, जो हमारा ये हिस्सा होता है ये हमारा कम हो जाता है, इसी वजह से हमारा ये पीछे का हिस्सा खींचना शुरू हो जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, एक और सबसे मेन कारण क्या होता है, जैसे हम बोलते हैं कि डीप नेक हो तो आप अपने शोल्डर को कम लीजिए, तो कई क्या गलती कर देते हैं, हमें ओनली हमारे शोल्डर को कम करना होता है। जैसे हमारे सेवन इंच का शोल्डर है, हमने आठ इंच का गला डीप कर दिया, तो हम क्या करेंगे, डेढ़ इंच अपने शोल्डर को कम करेंगे, तो हम यहाँ पे हम अपने शोल्डर को डेढ़ इंच कम कर देते हैं। और फ्रेंड्स डेढ़ इंच हमें यहीं से कम करना है, हमें नीचे जो लेंगे उसे कम नहीं करना है, क्योंकि कई बार क्या गलती कर देते हैं, डीप नेक बना रहे हैं तो साथ में इसे भी कम कर देंगे और ऐसे मिला के ऐसे मिला के राउंड शेप दे देंगे। तो फ्रेंड्स हमारा ये हिस्सा है ये कम हो जाता है पीछे का, इसीलिए हमारा ये खिंचाव आता है। तो हमें अगर हम अपने शोल्डर को कम कर रहे हैं तो हमारा ये हिस्सा इतना ही रहेगा, मतलब ये जो यहाँ पे सेवन इंच पे था तो जो हमारा शोल्डर हमने कम किया है उसको हम ऐसे मिलाएंगे, ऐसे मिलाने के बाद हम अपनी राउंड शेप देंगे। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अगर आप इसको सीधा लेते हैं तो इतना हमारा पीछे का जो कपड़ा है वो ज़्यादा कट कर देते हैं हम, इसी वजह से हमारा ये हिस्सा कम हो गया और इसी की वजह से हमारा खिंचाव आता है। इसीलिए हम जब शोल्डर कम करते हैं तो हमें अपना जो नीचे का हिस्सा है ये कम नहीं करना है, इसे हम तिरछा मिला के हम ये कटिंग करेंगे। फ्रेंड्स ये था हमारे पीछे के हिस्से में खिंचाव आने की वजह। अब मैं आपको समझाती हूँ कि आगे के हिस्से में खिंचाव क्यों आता है। अब फ्रेंड्स नॉर्मल मैं सेवन इंच पे ही अपना निशान लगा लेती हूँ। तो ये हमारा फ्रेंड्स सेवन इंच पे मैंने निशान लगा लिया है। आपको कन्फ्यूजन रहती है कि हम आगे के हिस्से की कितनी कटिंग करें, क्योंकि पीछे के हिस्से की ये कटिंग हो गई और आगे के हिस्से की हम नॉर्मली कितने एक इंच अंदर लेके कटिंग करें या डेढ़ इंच अंदर लेके कटिंग करें, हमें ये समझ नहीं आता। नॉर्मली कई बार हम ऐसे अंदर की साइड ऐसे कटिंग कर देते हैं जिसमें हमने शोल्डर भी कम कर रखा होता है और यहाँ से भी हम अंदर की साइड ले लेते हैं तो वो खिंचा हुआ आता है। इसके सोल्यूशन के लिए हम क्या करेंगे, हम अपने फ्रंट को नापेंगे। नापने के लिए उसका क्या तरीका है फ्रेंड्स, कंधे से यहाँ से चार इंच पे, यानी ये हमारा कंधा है, यहाँ से यहाँ चार इंच बना, इस सीध में हम इसे नापेंगे कि ये हमारा कितना आता है। ऐसे फ्रेंड हम इसे नापेंगे, जैसे हमारा ये ज्वाइंट है यहाँ पे और एक ज्वाइंट यहाँ पे है, तो ये मेरा आप देख सकते हैं साढ़े ग्यारह इंच आया है। तो हम अपना ये जो रखेंगे साढ़े ग्यारह इंच कम से कम रखेंगे। ये हर साइज में अलग-अलग हो सकता है फ्रेंड्स। मैं आपको ये नापने का तरीका बता रही हूँ कि हम फ्रंट को कैसे नाप सकते हैं। हम कंधे से चार इंच नीचे लेके तब अपने फ्रंट को नापेंगे। मेरा फ्रंट साढ़े ग्यारह इंच आया तो साढ़े ग्यारह का आधा हुआ पौने छः, तो हम यहाँ पे पौने छः पे अपना निशान लगा देंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा ये निशान यहाँ पे आया। अगर मैं यहाँ पे कटिंग कर देती तो हमारे आगे के हिस्से में खिंचा हुआ था। तो हम ऐसे हम इसको ऐसे मिलाएंगे और तब ये राउंड शेप देंगे। हमारा इतना कपड़ा था, ऐसे कटिंग करने पे इतना हम एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देते, इसी की वजह से हमारे आगे के हिस्से में खिंचा हुआ था। तो फ्रेंड्स आगे के हिस्से की कटिंग करने के लिए सबसे बेस्ट है कि आप अपने फ्रंट को नाप लें, उसी के बाद आप कटिंग करें। तो I hope friends आपको जो मैं समझाना चाहती हूँ समझ में आ गया होगा। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया सीखते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।